हलो इंडिया प्यारे जैस्वासिक मेरा अभी नंदन मेरा नाम डॉक्टर कुमार्ट नीद गोहल है हमारे यूट्यूब चैनल एटू जर्ड करियास में आपका स्वागत है मैं आपके लिए लिए लेका हूँ 4000 इजंचेल इंग्लिश वरड का इस नंबर 9 इस नाइंथ वर्ड में हम आपको पाअच्पाच करके वरड़ देते हैं पाच एंटरनीस वरड़ पाच स्याल्यिव चैनल या टोटी आखरे इसके डबल ह denken करते ते इस क्योंकि यह बहुत सारे वर्ण हो जाएंगे जब आप देखेंगे तो चलिए शुरूबात करते हैं सिनोनिम्स की पहला बड़ है सिनोनिम्स सिनोनिम्स का मतबता है पर्याएवाची इसकी स्पेलिंग भी आप याद कर लीजिएगा कई बार एक्जाम में यह भी पूछी जाती है पहला सिनोनिम्स वर्ट से डेलिब्रेट डेलिब्रेट का मतबता है विचार पोड तिंक्फुल इंटेंशनल आई एंट टी एंट यानि जीए कि विचार करके किसी कारे को करना जान्बूझकर नहीं करना विचार पूर वक्त्रिख बड़ी कर से किसी कारे को करना ke childhood इसका CT आ आओ से दूसरा वड़े डिलाइट फ्ल डिलाइट फ्ल का मतलव तर आनंद पूंग शंच की बात कि इसके जो सिनोनिम्स से पहला है pleasing P-L-E-A-S-I-N-G, Charming, C-H-A-R-M-I-N-G, Mary, M-E-R-R-Y, तो delightful के तीन सिनुनेंस में आपको बताएं, pleasing, charming, and Mary, फिर दिलीवर, D-E-L-I-V-E-R, deliver means होता है देना, handover, rescue, liberate, deliver means किसी को देना, जयते handover करना, rescue means बचना भी होता है, देना, और liberate, liberate means होता है, स्वतंत्र करना, तो liberate भी deliver का synonyms verse हो जाता है, next word है demolish, demolish होता है नस्ट करना, यानि रेक, यानि कि रेज, R-A-Z-E, W-R-E-C-K, wipe out, और ruin, ruin means खंडर भी होता है, तो यह आपको पाच वड़ याद करने, यह बहुत important word है, कई बार नस्ट करना के synonyms जरूर आ जाते हैं, exam में, demolish, rage, R-A-Z-E, wreck, W-R-E-C-K, wipe out, और ruin, R-U-I-N, यह आपको सारे के सारे वड़ याद होने चाहिए, next is denounce, D-E-N-O-U-N-C-E, denounce means किसी की मिंदा करना, curse, C-U-R-E-C, accuse, किसी पर accuse करना, censure, C-E-N-S-U-R-E, यह सारे निंदा करने के word है, censure means, आलोचना करना भी होता है, sensor board होता है जैसे, यह पाँच synonyms मैंने आपको दिये हैं, पाँचों synonyms आपको याद हो जाने, चाहिए, एक बार और हम इन सब synonyms को धोरा लेते हैं, ताकि हमारे यह पके याद हो जाए, और लेकिन एक important बात इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप इन्हें याद कैसे करेंगे, देखे, सन 1990 की बात है, जब हम इंट इधर के खाज आते थे, सुबह 6 बजे पढ़ने के लिए, उन्होंने हमें कहा रखा था, डेली इधर वाले पाँच-पाँच वर्ड लिखके लाओ, पाँच वर्ड, पाँच एंटोनिम, पाँच सिनोनिम, पाँच एडियम, पाँच फ्रेजर लिखके लेके आया करो, और इधर वाले वर्ड मेरे सामने लिखके देखा करो, लिखने की प्रेक्टिस से हमारे ये वर्ड इतने पक्के हो गए कि आज भी अठाई साल बाद भी ये वर्ड हमें पूरी तरह से याद है, तो यही प्रेक्टिस आपको करनी है, कि इधर के वर्ड को नोट डाउन कर लेकर को या दोस्त को किसी को भी लिख के दिखाने की आदस पर और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जादा जादा लोगों को बोले एक दो फ्रेंड्स को जरूर जोड़ ले अपने ताकि वो भी आपके साथ इन वर्ड को याद करें क्योंकि यह वर्ड आपस में कॉमिनिकेशन करने से जादा याद होते हैं आप इसको डे टो डे कनवर्जेशन में लेके आए चलिए एनीवे मैं एक बार रिवाइस करा देता हूं आपको इस सारे के सारे पर पहला वर्ड है डेलिब्रेट डेलिब्रेट के सिनोनिम से हैं इंटेंशनल और के एरफुल ने डिनाउंस डिनाउंस के सिनोनिम से हैं कर्स, एक्यूज, अ staffing इस तरह से ये पाँच वर्ड नंहोगे आपके दस से पंद्रा वर्ड हो जाते हैं हो सकता है एक तो वर्ड इसमें आपको याद हो लेकिन ज्याद़ तर आपके लिए नए वर्ड होंगे और न्यू वोके बलरी बेस्ट मिलेंगे जैसे कि पैरेग्राफ आता है पैरेग्राफ भी आप तभी कर पाएंगे जब आपकी वोकेबिलरी अच्छी होगी प्लेलिस्ट में जाके आप हमारे में पांच सब्जक्ट की तयारी कर सकते हैं समस्फिक जाएंगे इसके अलावा प्लेपे हैं जैसे यू जी शी नेट वालों के लिए अलग से प्लेप्यलिस्ट है सिक्षक बढ़ती के लिए अलग से प्लेअग यू पूलिस्ट है अलग-अलग लिस्ट है जो भी अग्जाम हो उस प्लेलिस्ट को चूज कीगे और उसकी जितनी भी वीडियों उन सब वीडियो में पांच-पांच वीडियो डेली देखना प्राराम कर दिए आपकी तैयारी ओटमेटिकली हो जाएगी और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब निकिया है तो तुरंट इसे सब्सक्राइब कर दें बैल बाल आइकन भी दबाएं ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन हमेशा समय से मिल जाए एट्वीडर करियास is always with you my name is dr. कुमार पनीद गोहल you can follow me on instagram and instagram and facebook even you can write up your problems on my word september which is given in description box you can write your problems related to study I will try to give you some solution God bless you all the success in your life thank you very much for watching my video मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाट